नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि माइफेर क्रीम का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, माइफेर क्रीम को कैसे लगाना चाहिए, और माइफेर क्रीम की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, औ और यह भी डिसकस करेंगे कि माइफेर क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडीशन्स में माइफेर क्रीम को लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है, माइफेर क्रीम का उप्योग चेहरे पर दाग, धब्बों, निशान वजहाईयों को हटा के लिए किया जाता है आखों के नीचे काले घेरे होने पर यानि डार्क सरकल्स होने पर भी माइफेर क्रीम का उप्योग किया जाता है मेलाजमा होने पर वचा पर काले रंग के पैच हो जाते हैं, जो शरीर में हार्मोनल बदला या सूरज की धूप की वजह से भी हो सकते हैं, मेलाजमा की समस्या सबसे ज्यादा महिलाओं में होती है, लेकिन मेलाजमा की समस्या पुरुशों में भी हो सकती है, माई फेर क्रीम का उप्योग मह वो पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। दो लेना चाहिए। और उसके बाद आपको अपने हाथों और चेहरे को एक साफ कपड़े की मदद से साफ कर लेना चाहिए। किनारों के पास लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है। इसलिए माइफेर क्रीम को आख मुह और नाख के किनारों के पास नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि माइफेर क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में माइफेर क्रीम को लगाना रेकमेंदेड नहीं होता है। जब तक आप माइफेर क्रीम को लगा रहे हैं, तब तक आपको दिन के समय में सूरज की धूप में जाने से बचना चाहिए। बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रियोग कर सकते हैं। माइफेर क्रीम को केवल रात के समय ही लगाना रेकमेंदेड है। इसलिए आपको माइफेर क्रीम को दिन के समय में नहीं लगाना चाहिए। लगातार आठ सब्ताह से अधिक माईफेर क्रीम को लगाना रेकमें देड नहीं है। इसलिए आठ सब्ताह से अधिक माईफेर क्रीम को दॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लगाना चाहिए। त्वचा पर कोई इंफेक्शन होने पर या त्वचा पर कोई घाव होने पर माईफे माइफेर क्रीम को घाव के ऊपर या घाव के आसपास नहीं लगाना चाहिए. बार बार या लंबे समय तक आपको माइफेर क्रीम को आखों के नीचे या आखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए. क्योंकि माइफेर क्रीम के अंदर स्टेरोइड्स होता है. और माइफेर क्री को बार-बार या लंबे समय तक आखों के नीचे लगाने से आखों में केट्रेक या ग्लूकोमा हो सकता है आखों में केट्रेक या ग्लूकोमा होने पर आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है अगर आपको माइफेर क्रीम या इसके किसी भी इंग्रीडेंट से एलर्ज माई फेर क्रीम की वजह से त्वचा में जलन, खुजली या लालपन हो सकता है। माई फेर क्रीम को नहीं लगाना चाहिए और माई फेर क्रीम को के वर उतने समय तक ही लगाना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने माई फेर क्रीम को लगाने की सलाह दी है। कुछ लोगों में माई फेर क्रीम को लगाने के बाद तवचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। और My Fair क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में अस्थाई तोर पर सूखापन हो सकता है। अगर आपको त्वचा में सूखापन ज्यादा होता है, तो आपको सुभा उठने के बाद अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से धो लेना चाहिए और उसके बाद आप वैसलीन या कोई अन्य मॉस्टराइजर क्रीम लगा सकते हैं। ताकि आपकी त्वचा में सूखापन, खुजली और जलन ज्यादा न हो। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं माइफेर क्रीम को लगा सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए माइफेर क्रीम का उपयोग करना रेकमेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को माई फेर क्रीम को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को माई फेर क्रीम को नहीं लगाना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.